Hello बच्चों, let's read this question. The question says that the point of intersect of the coordinate axis is. Here is four option given. इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि point of intersect of coordinate axis क्या होगा। यहाँ पे फोर ऑप्शन गिवन है, तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे जो हमने जो है ग्राफ बना के रखा हुआ है, यहाँ पे एक्स एक्सिस है, यहाँ पे हमारे पास वाई एक्सिस है, ठीक है। और यही जो है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को अगर मिला देंगे तो ये हमारा क्या हो जाता है, coordinate, coordinate axis हो जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखेंगे कि जहाँ पे ये दोनों लाइन आपस में इंटरसेक्ट करेंगे क्या होता है, ये इसको हम लोग बोलते हैं origin. क्या बोलते हैं हम लोग, origin. और इसका coordinate क्या होता है हमारे पास, जीरो कॉमा जीरो होता है, राइट। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि यहाँ पे क्या लिख सकते हैं कि as we know that, as we know that, know that the point, the point where coordinate axis, coordinate axis intersect is known as, known as origin, जिसका coordinate क्या होता है हमारे पास, जीरो कॉमा जीरो होता है, राइट। तो यहाँ पे लिखेंगे कि hence option, option D is correct, right. तो यहाँ पे जो है ऑप्शन डी को क्या करेंगे, हाईलाइटर से मार्क कर देंगे। हमारा ऑप्शन डी क्या है, करेक्ट है, origin, राइट। तो ये हमारा आंसर आ गया। Okay, so I hope you understood well. Thank you, all the best.